नमस्कार दोस्तों, ASHOK ETUTOR यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा सभी जानते हैं, आज 1 जुलाई 2017 से पूरे भारत देश में GST टैक्स लागू हो गया है। आज के बाद पूरे भारत देश में जितने भी इनडायरेक्ट टैक्स थे वो खत्म हो जाएंगे और सिर्फ उनकी जगह पे एक ही टैक्स लगेगा, GST. तो दोस्तों, GST के इन वीडियो सीरीज में आज हम समझने जा रहे हैं GST Input Tax Credit क्या है, कैसे मिलेगा GST Tax Refund, इन सभी बातों को इस वीडियो में हम समझने जा रहे हैं। वो भी एक एग्जाम्पल के थ्रू, उदाहरण के साथ हम समझेंगे कि कैसे एक व्यापारी को इनपुट टैक्स क्रेडिट मिला। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें, यदि आपने अभी तक हमारा ASHOK ETUTOR यूट्यूब चैनल जो है उसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि अगले आने वाली हमारी वीडियो की जानकारी और उनकी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं क्या है इनपुट टैक्स क्रेडिट। दोस्तों, GST में इनपुट टैक्स क्रेडिट सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जिसके तहत कारोबारियों, व्यापारियों या बिजनेसमैन को सरकार की तरफ से टैक्स में मिलने वाली एक छूट या राहत है, या यूं कहें सरकार द्वारा GST Tax Refund करने की एक ऐसी प्रक्रिया है जिसे इनपुट टैक्स क्रेडिट कहा जा रहा है। Input tax credit system apply होने से पहले जो टैक्स के ऊपर टैक्स लगता था अब यह नहीं लगेगा। कहने का मतलब, जिस व्यापारी, बिजनेसमैन या किसी माल के निर्माता ने यदि गवर्नमेंट को GST के अंदर कोई टैक्स पे कर दिया है तो अगले स्टेप पर वो टैक्स नेक्स्ट व्यापारी को रिफंड के रूप में मिल जाता है, उसे GST Input Tax Credit कहा जा रहा है। ठीक है, अब इसको हम समझ लेते हैं एक उदाहरण के द्वारा। तो चलिए जान लेते हैं कि क्या है इनपुट टैक्स क्रेडिट। दोस्तों, मान लीजिए कि कोई एक सामान बनाने वाला, गुड्स बनाने वाला एक बिजनेसमैन है जिसका साबुन बनाने का बिजनेस है। अब यह बिजनेसमैन या निर्माता जो है वो साबुन बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल है हंड्रेड रुपये का किसी सप्लायर से कच्चा माल खरीदता है। ठीक है, इस पर कच्चा माल सप्लाई करने वाले ने बारह परसेंट GST लगाकर सरकार को पे कर देता है। तो निर्माता को कच्चे माल के लिए एक सौ बारह रुपये देने पड़े। समझने का प्रयास करें, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि ये बारह रुपये जो है वो टैक्स के रूप में जो सप्लायर ने सरकार को जमा किया है वो इस लागत से अलग हुआ, क्योंकि ये ओनली टैक्स है और जो सामान था, कच्चा माल था, उसकी कॉस्ट ओनली हंड्रेड रुपीज है। अब इस कच्चे माल से निर्माता ने साबुन बनाया और उस पर अपना मार्जिन ऐड कर दिया दस रुपये, ठीक है, तो उसकी कॉस्ट बन जाती है एक सौ दस रुपये। इसके बाद निर्माता इस साबुन को थोक विक्रेता को बेचेगा। अब जो निर्माता या बिजनेसमैन है उसको क्या होगा, अठारह परसेंट का GST लगेगा। तो एक सौ दस रुपये पर अठारह परसेंट GST निकालें तो ये बनता है उन्नीस रुपये अस्सी पैसे। ठीक है, अब उन्नीस रुपये अस्सी पैसे तो जो है वो थोक विक्रेता को देने पड़ेंगे, तो इसकी कॉस्ट बन जाएगी उन्नीस रुपये अस्सी पैसे, हम एक सौ दस रुपये में ऐड करते हैं तो ये बन जाएगी एक सौ उनतीस रुपये अस्सी पैसे। ठीक है, ये एक सौ उनतीस रुपये अस्सी पैसे कौन चुकाएगा, ये थोक विक्रेता चुकाएगा।
किसको? निर्माता को। अब तक क्या होता है कि अब तक चुकाए गए टैक्स के ऊपर टैक्स लगता था अभी तक GST के पहले, यानी जो टैक्स भरा है वो लागत बन जाती थी, लेकिन GST में लागत हंड्रेड रुपए ही रहेगी। समझने का प्रयास करना। इससे पहले क्या करता था, होता था, सौ रुपये का सामान खरीदा, उस पर बारह परसेंट GST लगा, उसकी कॉस्ट बन गई एक सौ बारह रुपये, उस पर फिर आ, ये अपना मार्जिन ऐड करता था, प्रॉफिट ऐड करता था निर्माता दस रुपये, तो एक सौ बाईस रुपये बन जाती थी। फिर उस पर अठारह परसेंट GST लगता था, उसकी कॉस्ट कुछ और बन जाती थी। इसके बाद ऐसा ये टैक्स पर टैक्स लगता रहता था। लेकिन अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, सौ रुपये का कच्चा माल खरीदा था, उस पर बारह परसेंट टैक्स गवर्नमेंट भर दिया, उस माल की रेट दस रुपये ही रही, सॉरी सौ रुपये रही, दस रुपये उस निर्माता ने अपना प्रॉफिट ऐड किया तो उसकी रेट हो गई एक सौ दस रुपये। एक सौ दस रुपये पे उस निर्माता को अठारह परसेंट GST लगा तो उसकी GST निकला उन्नीस रुपये अस्सी पैसे, तो थोक विक्रेता को देने पड़े एक सौ उनतीस रुपये अस्सी पैसे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम। आइए अब जानते हैं कि GST में इनपुट टैक्स क्रेडिट कैसे मिला, कहाँ मिला। तो जो थोक विक्रेता है उसने निर्माता को कितना दिया, उन्नीस रुपये अस्सी पैसे का टैक्स दिया। जो थोक विक्रेता है वो गवर्नमेंट कितना पे करेगा, चूंकि बारह रुपये ऑलरेडी दे चुका है वो, यह कब दे चुका है, जब निर्माता ने सब हंड्रेड रुपीज सामान कच्चा माल खरीदा था तब दे दिए थे। तो अब वह सरकार को जो टैक्स देगा वो देगा सात रुपये अस्सी पैसे। उन्नीस रुपये अस्सी पैसे टैक्स बना था साबुन बनने के बाद, लेकिन अब गवर्नमेंट को उसको पे करना है सात रुपये अस्सी पैसे, चूंकि बारह रुपये ऑलरेडी कच्चा माल खरीदते वक्त वो दे चुका है। तो यहाँ जो बारह रुपये साबुन बनाने वाले व्यक्ति को बचे वही इनपुट टैक्स क्रेडिट कहलाएगा। क्लियर हुआ होगा इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या है। अब आप समझ गए होंगे कि जो साबुन निर्माता था, बिजनेसमैन था, वो सौ रुपये का सामान खरीद के लाया था, उस पर उसको GST लगा था कितना, बारह परसेंट के हिसाब से। तो बारह परसेंट हिसाब से इसको बारह रुपये इसने एक्स्ट्रा दे दिए थे। किसको दे दिए थे, कच्चा माल खरीदने वाले को। और जब माल बन के तैयार हो गया साबुन बनाने ने, उसने जब उसको थोक विक्रेता को दिया तो वहां पे उसको अठारह परसेंट GST लगा। अठारह परसेंट GST लगा तो ये बना अठारह परसेंट, उसने दस रुपये अपने मार्जिन निकाला था तो एक सौ दस रुपये का अठारह परसेंट GST निकला, वो निकला उन्नीस रुपये अस्सी पैसे। अब जो माल का निर्माता है उसको उन्नीस रुपये अस्सी पैसे गवर्नमेंट पे करने थे, लेकिन बारह रुपये ऑलरेडी पे कर चुका है वो, तो उन्नीस रुपये अस्सी पैसे में से बारह रुपये लेस कर देते हैं, तो यहाँ पे सात रुपये अस्सी पैसे ओनली अब पे करेगा गवर्नमेंट को। तो यहाँ पे जो बारह रुपये उसको बच गए हैं या रिफंड हुए हैं उसको ही कहा जाएगा GST input tax credit refund. ठीक है, क्लियर हुआ होगा कि GST Tax Refund कब है। इसका बेनिफिट यहाँ पे ये हुआ कि टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगा, और जब इनपुट जो टैक्स क्रेडिट रिफंड हुआ तो निश्चित ही है जो माल है, उस सामान है, उसकी कॉस्ट कम हुई और सामान सस्ता हो गया। ठीक है, क्लियर हुआ होगा मुझे लग रहा है कि GST Input Tax Credit इसमें कुछ ज़्यादा नहीं रहेगा। इसके लिए एक छोटी सी कंडीशंस है कि input GST input tax credit कब मिलेगा। तो GST Input Tax Credit की व्यवस्था का फायदा तभी मिल सकता है जब क्या होगा, सभी ने यानी कच्चा माल जो मुहैया कराने वाले से लेकर बनाने वाले और ग्राहक को माल बेचने वाले ने रजिस्ट्रेशन GST पोर्टल पर करा रखा है। तो दोस्तों साथ में input GST input tax credit का फायदा के लिए एक कंडीशन और रहेगी, ये तब मिलेगा जब कच्चे माल से लेकर माल बनने और बिकने तक माल जाएगा, उसमें जो सामान रहेगा, उसका कच्चा माल रहेगा, उसकी इनवॉइस यदि मैच खाती है, इनवॉइस का जो डाटा है वो भी मैच होना चाहिए एक दूसरे से। जब इनवॉइस का जो फिगर है मैच होंगे तभी इनपुट जो इनपुट क्रेडिट है उसका फ़ायदा आपको मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं GST के अंदर GST Input Tax Credit क्या है, यह कैसी व्यवस्था है, इसमें कैसे इनपुट टैक्स क्रेडिट रिफंड मिलेगा, ये आपको समझ में आया होगा। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आई होगी input GST input tax credit क्या है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ। आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारी इसी प्रकार की अन्य वीडियो की जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस ASHOK ETUTOR यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।